जन्पत के सहसु स्थित लाल बाजार में कॉंग्रेस सम्विधान सम्मेलन में जम कर बवाल हुआ सम्मेलन में कॉंग्रेस कारेकरता आपस में भिड़ गए मंच पर बैठे कॉंग्रेस के वरिष्ठ नेता लोगों से शांत रहने की अपील करते रहे लिकिन कारेकर्ता एक दूसरे पर लात्खु से बरसाते रहे। काफी देर बाद मामला शांत हुआ। यह जगड़ा सोशल मीडिया में खूब वाइरल हो रहा है। रविवार को कॉंग्रेस के सम्विधान सम्मीलन का आयोजन था। इसमें प्रदेश के कई जिलों से कारेकर्ताओं के अलावा प्रदेश अध्यक्ष अजैराय सहित कई वरिष्ठ नेता पहुंचे थे। जगड़े के दौरान कारेकर्ताओं के दो गुठ हो गए। वे आपस में भेड़ गए। दोनों तरफ से हाथा पाई होने लगी। मंच पर बैठे प्रदेश अध्यक्ष समेत वरिष्ठ नेता कारेकर्ताओं को समझाने लगे। कोई कहां सुनने वाला था। काफी देर तक दोनों गुटों में लात खुसे चलते रहे। बड़ी देर बाद मामला शांत हुआ। कंग्रस के राष्ट्रिय उपाध्यक्ष अविनाश पांडे ने कारेकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि डॉक्टर भिम्राव अंबेडकर ने समविधान में समानता के अधिकार के साथ सभी वर्गों को न्याय दिलाने के लिए अधिकार दिया है। गठ बंधन से जो भी उम्मीदवार आएगा उसे जिताने का काम करेंगे। प्रदेश अध्यक्ष अजैराई ने कहा कि हमारे कारेकरता बूत्सतर पर मजबूती बनाएं। ताकि फूलपूर विधान सभा उपचुनाव में कठ बंधन पूरी मजबूती से लड़ सके। रश्ट्रिय महासचिव राजेश टिवारी ने कहा कि फूलपूर उपचुनाव सहित पूरे प्रदेश में मजबूती से चुनाव लड़ते हुए सम्विधान के लिए आखिरी सांस तक लड़ते रहेंगे। समेलन में अन्याई सांसदों एवं विधायकों ने भी संबोधित किया। कंग्रेस शहर उपाध्यक्ष परवेज एहमद सिदीकी ने वारता करने पर जानकारी देते हुए बताया कि वहां टिकेट के वर्चस्व को लेकर दो गुठ हो गए थे। जबकि देखा जाए तो य यह धरती जवाहरलाल नहरू की रही है। काइदे से यहां कंग्रेस के उम्मीदवार को टिकेट मिलना चाहिए। लगता है कि यह सीटकट बंधन में सपा को दे दी जाएगी। वहीं फुजैल हाश्मी ने दोख व्यक्त करते हुए कहा कि ऐसी घटना दुखद एवन दनिया है।